नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस अप्रैल शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान-जोधपुर-बीकानेर की बड़ी खबरें। बिजली संकट को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए राजस्थान भाजपा लीडरशिप को भी कटघरे में खड़ा किया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि ये एक राष्ट्रीय संकट है। मैं सभी से अपील करता हूं कि इस संकट में एकजुट होकर परिस्थितियों को बेहतर करने में सरकार का साथ दें। अपने निवास या कार्यक्षेत्र के गैर जरूरी बिजली उपकरणों को बंद रखें। अपनी प्राथमिकताएं तय कर बिजली का उपयोग जरूरत के मुताबिक करें। राजस्थान के एक सौ तिरालीस शहरों में फीकल स्लज ट्रीटमेंट प्लांट लगेंगे। इन एफ एस टी पी पर एक हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। नगरीय विकास मंत्री के आवास पर गुरुवार को हुई बैठक में मुहर लग गई। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बजट में प्रदेश के एक सौ तिरालीस शहरों में एक हज़ार करोड़ व्यय फीकल स्लज ट्रीटमेंट प्लांट लगाने की घोषणा की थी। ये प्लांट स्थानीय निकाय विभाग एवं are you I D P की ओर से लगाए जाने हैं। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शुक्रवार को कहा कि उनकी सरकार किसी तरह से दिल्ली में बिजली आपूर्ति की स्थिति से निपट रही है और देश में विद्युत संकट के समाधान के लिए त्वरित ठोस कदम उठाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि पूरे भारत में बिजली की स्थिति बहुत गंभीर है। केजरीवाल ने ट्वीट किया, देश भर में बिजली की भारी समस्या हो रही है। अभी तक दिल्ली में हम किसी तरह से प्रबंधन कर रहे हैं। पूरे भारत में स्थिति बेहद गंभीर है। हम सबको मिलकर जल्द ही इसका समाधान निकालना होगा। जयपुर में रोजगार को लेकर जयपुर के शहीद स्मारक पर बैठे सी एच ए अभ्यर्थी अब आंदोलन की रणनीति बदलेंगे। सी एच ए संघर्ष समिति के अध्यक्ष रवि चावला ने कहा कि गांधीवादी तरीके से आंदोलन कर रहे हैं और आज आंदोलन उनतीसवें दिन जारी है, लेकिन सरकार पच्चीस हजार से अधिक अभ्यर्थियों के बेरोजगार होने के बाद भी उनकी कोई सुनवाई नहीं कर रही है। सी एच ए अभ्यर्थियों ने अल्टीमेटम दिया है कि अगर सरकार तीस अप्रैल तक उन्हें रोजगार देने को लेकर कोई घोषणा नहीं करती है तो कल से आंदोलन की रणनीति बदलने को लेकर चर्चा करेंगे। जोधपुर में भारतीय किसान संघ की ओर से जिले में कृषि सिंचाई के लिए विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित करने के आश्वासन के बाद शुक्रवार को डिस्कॉम मुख्यालय पर किया जाने वाला धरना प्रदर्शन स्थगित कर दिया गया है। जिले में विद्युत कटौती के चलते फसल सिंचाई में आ रही दिक्कतों व डिस्कॉम अधिकारियों को अवगत करवाने के बावजूद सुधार नहीं होने के कारण संघ ने शुक्रवार को प्रदर्शन का आह्वान किया था। इसके बाद गुरुवार को डिस्कॉम प्रबंधन व संगठन प्रतिनिधिमंडल के बीच हुई वार्ता में डिस्कॉम प्रबंध निदेशक प्रमोद टाक ने विद्युत सप्लाई सुनिश्चित करने का आश्वासन दिया। डिस्कॉम प्रबंधन के साथ सकारात्मक वार्ता के बाद प्रस्तावित प्रदर्शन को स्थगित करने का निर्णय किया गया। प्याज की खेती के लिए सीकर जिला देश भर में अपनी विशेष पहचान रखता है, लेकिन इस बार प्याज की खेती करने वाले किसान बेहद निराश हैं। किसानों को उनकी लागत का भी पूरा पैसा नहीं मिल पा रहा है। देश में बढ़ती महंगाई के चलते लागत पिछले साल की बजाय दोगुनी हो चुकी है, लेकिन मौसम में हुए बदलावों के चलते क्वालिटी का प्याज तैयार नहीं हो पाया है। इसके चलते पिछले एक महीने से प्याज के एक ही दाम बने हुए हैं। किसानों का कहना है कि कम भावों के चलते उनके अब लागत चुका पाना भी मुश्किल हो रहा है।
जोधपुर के जिला प्रभारी मंत्री एवं तकनीकी शिक्षा, आयुर्वेद और भारतीय चिकित्सा जन अभियोग निराकरण मंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग ने शुक्रवार को सुबह सर्किट हाउस में आमजन से मुलाकात की। इस दौरान कई लोगों ने उन्हें अपनी समस्याओं को बताया। जिला प्रभारी मंत्री ने उनकी समस्याओं को लेकर अधिकारियों से कहा कि जन समस्याओं के समाधान का कार्य सर्वोच्च प्राथमिकता के साथ पूरा करने के प्रति गंभीर रहे। बीकानेर में पिछले चौबीस घंटे में तापमान पैंतालीस डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच चुका है। जिले में शुक्रवार को भी इस हालात से कोई खास राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। मौसम विभाग का मानना है कि बीकानेर में अगले कुछ दिन तक हीट वेव रहेगी। इस सीजन में पहली बार सूर्यदेव ने इतनी तलखी दिखाई है। बीकानेर संभाग के बीकानेर, चूरू, श्रीगंगानगर व हनुमानगढ़ चारों जिलों में गुरुवार को तापमान पैंतालीस डिग्री सेल्सियस के पार रहा। श्रीगंगानगर में सर्वाधिक पैंतालीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में श्रीगंगानगर सारे रिकॉर्ड तोड़ सकता है। पानी बिजली की लगातार कटौती के खिलाफ और जनहितों के विभिन्न मुद्दों को लेकर भाजपा की तरफ से आज जन आक्रोश रैली निकाली गई। भाजपा के शहर जिलाध्यक्ष देवेंद्र जोशी के नेतृत्व में शहर के सभी बारह मंडलों में राजस्थान सरकार के खिलाफ ये जन आक्रोश रैली निकाली गई। साथ ही प्रदर्शन कर संबंधित अधिकारियों को ज्ञापन सौंपे गए। भाजपा शहर जिलाध्यक्ष देवेंद्र जोशी ने बताया कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नेतृत्व में राज्य की कांग्रेस सरकार पूर्ण रूप से संवेदनहीन हो चुकी है। सरकार आम लोगों की मूलभूत आवश्यकता पानी और बिजली की आपूर्ति के प्रति गंभीर नहीं है। इस भीषण गर्मी में बिजली व पानी की लगातार कटौती से जनता त्राहिमाम कर रही है। जोधपुर में बयालीस से पैंतालीस डिग्री के तापमान में पानी व बिजली की कटौती असहनीय एवं सरकार की प्रशासनिक लापरवाही की पराकाष्ठा है। तकनीकी शिक्षा, आयुर्वेद और भारतीय चिकित्सा जन अभियोग निराकरण राज्य मंत्री एवं प्रभारी मंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग ने मथुरादास माथुर अस्पताल में निःशुल्क ऑक्सीजन बैंक का उद्घाटन किया। इस अवसर पर राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष संगीता बेनीवाल, शहर विधायक मनीषा पंवार, जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता एवं मेडिकल कॉलेज के principal doctor S S Rathore विशिष्ट अतिथि के रूप में उपस्थित थे। Rajasthan high court lawyers association द्वारा राजस्थान उच्च न्यायालय स्थित ऑडिटोरियम हॉल में न्यायाधीश देवेंद्र कछवाहा का सेवानिवृत्त समारोह आयोजित किया गया। महासचिव सुनील जोशी ने बताया कि एसोसिएशन के अध्यक्ष रवि भंसाली ने न्यायाधीश देवेंद्र कछवाहा एवं सह सचिव मानवेंद्र के एस भाटी के न्यायाधीश संदीप मेहता का पुष्प गुच्छ भेंट कर स्वागत किया एवं समस्त कार्यकारिणी सदस्यों द्वारा न्यायाधीश देवेंद्र कछवाहा का माल्यार्पण किया गया। अध्यक्ष रवि भंसाली ने स्वागत भाषण में न्यायाधीश कछवाहा का अभिनंदन करते हुए उनके द्वारा किए गए न्यायिक कार्यों का उल्लेख किया। अजमेर की हाई सिक्योरिटी जेल में मोबाइल मिलने का मामला सामने आया है।
जेल प्रहरी ने सिविल लाइन थाने में इस संबंध में मामला दर्ज कराया है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। मोबाइल बंद व टूटा हुआ है, लेकिन इसके साथ चार्जर, सिम व ईयरफोन भी मिला है। ए एस आई हरिराम ने बताया कि हाई सिक्योरिटी जेल के वार्ड संख्या एक के ब्लॉक नंबर एक की कोठड़ी संख्या एक में बंद बंदियों दिलीप फोगा पुत्र पूर्णाराम एवं जितेंद्र सिंह दरबार सिंह की रात के समय आकस्मिक तलाशी ली गई। इस दौरान जियो का कीपैड मोबाइल फोन टूटा हुआ मिला। पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। भले ही सरकार जनजातीय क्षेत्र के विकास के लिए कई योजनाएं संचालित करती हो, लेकिन अब भी वहां पैदा होने वाले छब्बीस फीसदी बच्चे कुपोषण का शिकार हो जाते हैं। पिछले साल बांसवाड़ा जिला प्रशासन और जनजातीय एरिया में कुपोषित बच्चों और गरीब किसान परिवारों के लिए काम करने वाली इस संस्था वगधारा की ओर से किए गए एक सर्वे की रिपोर्ट में ये खुलासा हुआ है। बांसवाड़ा जिले के पांच ब्लॉक में अगस्त दो हज़ार इक्कीस में सतासठ हजार बच्चों पर करवाए गए एक सर्वे में सत्रह हजार पाँच सौ बाईस बच्चे कुपोषित या अति कुपोषित की श्रेणी में पाए गए। ये सर्वे कुशलगढ़, आनंदपुरी, सज्जनगढ़, घाटोल और गांगड़तलाई के लगभग सात सौ पचास गांव में किया गया। देश दुनिया में कोरोना महामारी के मामलों में गिरावट के बाद लोग अब सैर सपाटे पर आने जाने लगे हैं। इसका असर अब ट्रेन, बस के अलावा हवाई यात्री भार पर भी देखने को मिल रहा है। जयपुर एयरपोर्ट पर लगातार इन दिनों यात्री भार में बढ़ोतरी हो रही है। साथ ही विमानों की संख्या में इजाफा और नए शहर भी जयपुर से जुड़ रहे हैं। जयपुर से दो नई जगह बैंकॉक और अबू धाबी के लिए अगले महीने से सीधी नई उड़ानें शुरू होंगी। गर्मियों की छुट्टियों में बढ़ते एयर ट्रैफिक को देखते हुए एयरलाइंस कंपनियों ने उड़ानों का संचालन और बढ़ाने का निर्णय लिया है। आर टी डी सी की ओर से संचालित होटल घूमर परिसर में अब मैरिज गार्डन शुरू किया जा रहा है। मैरिज डेस्टिनेशन के रूप में स्थापित हो रहे जोधपुर में आर टी डी सी के होटल घूमर परिसर में विवाह के लिए अब स्थान उपलब्ध रहेगा, जहां पर गार्डन के साथ आवश्यकता अनुसार होटल घूमर में कमरे भी उचित दर पर उपलब्ध हो सकेंगे। सूर्यनगरी जोधपुर के मध्य में स्थित होटल घूमर में मैरिज गार्डन सुविधा शुरू हो रही है। इसमें हर वर्ग समाज के लोगों को सामाजिक, वैवाहिक, जन्मदिन पार्टी इत्यादि समस्त प्रकार के छोटे बड़े आयोजनों का आयोजन किया जा सकेगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।